नमस्कार, BoloZindagi में बहुत बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं प्रीतम कुमार और आज हम आए हैं, श्याम जी सर हैं, ShyamjiSahay रिटायर्ड IAS हैं और साहित्य के क्षेत्रों में भी आ, सर की काफ़ी चर्चा हो रहती है, चूँकि इनकी जो लेखनी जो है और लिखने की जो शैली है वो काफ़ी साधारण तौर पे है, जिससे तमाम जनमानस तक जो है वो बात, इनकी जो कहानी है वो लोगों तक पहुंच जाती है। तो सर ने फिर से इस Lockdown के दौरान फिर से एक रचना भरी एक पुस्तक इनकी सर की आई है, Love In Lockdown. सर, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे BoloZindagi में।
जी धन्यवाद। BoloZindagi को
Lockdown के दरमियान जो है लोग काफ़ी परेशान भी रहे थे और बहुत ही ऐसी तस्वीरें हमारे सामने आई जो हम हमारे दिल को झंझोड़ती है। उस दौरान सर भी घर में थे, आप तो घरों में ही रहते थे।
बिल्कुल,
चूँकि आप समाज सेवी भी रहे हैं।
चूँकि Lockdown, जनता कर्फ्यू और उसके बाद Lockdown लग जाने के कारण सारी गतिविधियां बंद हो गई थी। देशव्यापी Lockdown था, न कहीं जाना न किसी का आना, बाजार बंद, मॉल बंद, सिनेमा बंद, सड़कें सुनसान, गाड़ियां बंद। ऐसे में घर के कैदखाने में ही रहना पड़ा। नतीजा, समय कैसे कटे, यह बार-बार दिमाग को कौंध रहा था। समय कैसे कटे,
समय कैसे कटे और जिस तरह की स्थिति थी, जो खबरें जो चलती थी, उससे भी अगर चाहे तो मन को हटाना हो, किसी और दिशा में ले जाना हो ताकि विचल, विचलन ना हो।
बिल्कुल सही कहा आपने। जो स्थिति और परिस्थितियां टीवी पर, अखबारों में दिखाई और लिखी जा रही थी, उससे मन अवसाद से भर जाता था। उससे मन को, दिमाग को, दिल को हटाकर परे रखकर कुछ सोचने की इच्छा हुई और जब सोचने की इच्छा हुई तो लगा कि समय का सदुपयोग लिखने से ही हो सकता है। वैसे तो इस उपन्यास के पहले मेरी
दो तीन और भी
दो तीन और तीन पुस्तकें, जीवन संध्या, अनुभव, जीवन तेरे कितने रंग प्रकाशित हो चुकी हैं।
जिनके लिए आपको सम्मानित भी किया गया था नई दिल्ली में।
बिल्कुल बिल्कुल, जिसके लिए अनुभव के लिए मुझे भाषा सहोदरी रत्न पुरस्कार भी मिला था। अखिल भारतीय स्तर की संस्था भाषा सहोदरी आपको
2018 में।
2018 में नई दिल्ली के हंसराज कॉलेज में आयोजित समारोह में, जिसमें कई केंद्रीय मंत्री उपस्थित थे, मुझे सम्मानित भी किया गया था। लेकिन यह तो पहले की बात थी। 19 में एक पुस्तक आई, जीवन तेरे कितने रंग, और 20 कोरोना काल में लिखी गई और नवंबर दिसंबर 2020 में प्रकाशित हुई यह पुस्तक, जो एक उपन्यास है, यह इसकी रचना मैंने की।
इस, यहाँ पर मैं एक सवाल करूँगा सर आपसे कि आपके जो पहले की जो पुस्तकें या उपन्यास है वो ज़्यादातर बुजुर्गों पर केंद्रित रहा, जीवन संध्या हो, अनुभव हो या फिर जीवन तेरे कितने रंग। इस बार सर आप LoveInLockdown, मतलब युवाओं के लिए कुछ आपने लिखा है सर।
प्यार, प्यार सिर्फ युवाओं के लिए नहीं है, बुजुर्गों के लिए भी है। मेरे पहली दो पुस्तकें जो निकली हैं उनमें बुजुर्गों के प्यार और सम्मान की बात की गई है। इस पुस्तक में भी बुजुर्ग हैं, बुजुर्ग किसान हैं, खेती की समस्याओं को भी दर्शाया गया है, फौजी है, बॉर्डर पर उसके साथ जो हो रहा है उसे भी दर्शाया गया है, स्त्री विमर्श है, नारी सशक्तिकरण है, पर पीड़ा है, जीवन के विभिन्न पहलुओं को इसमें उजागर किया गया है। लेकिन यह एक तरह से नायक नायिका की उम्र के चलते सिर्फ प्रेम कहानी मान लेना बहुत उचित नहीं होगा। नायक नायिका है किशोर वय का, उसकी सोच किशोर वय की है, उसका उद्देश्य किशोर वय का है, उसका सपना किशोर वय का है। तो उसे अगर नहीं दर्शाया जाएगा तो हम किशोर वय की अवस्था का बहुत सटीक चित्रण नहीं कर सकते हैं।
आपने इस परिस्थिति को जो काफ़ी व्याकुल भरा था, इतने सकारात्मक दिशा में आप अपने खुद को ले गए और पुस्तकों का लेखनी जो है आपने पूरा किया। तो ऐसी स्थिति में जो जिनका साहित्य से रिश्ता भी नहीं है या फिर वो दूर रहते हैं, उन्हें भी क्या ऐसे समय का फ़ायदा उठाना चाहिए?
बिल्कुल उठाना चाहिए। उपन्यास अपने आप में बहुत ही रोचक बन चुका है। भाषा सरल है, सटीक है, ऐसी भाषा जो जनमानस तक पहुँच जाए, लोग आसानी से समझ सकें।
आसानी से।
कुछ नई भाषा का भी प्रयोग किया गया है, कुछ नए बिंदुओं को भी ध्यान में रखा गया है। जैसे एक किशोर वय जैसे जैसे जवान होता है, उसके शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक बदलाव उसमें परिलक्षित होते हैं, लेकिन वह अपनी जिज्ञासा को किससे चर्चा कर जाने, आखिर ये कंधे चौड़े क्यों हो गए, सीने पर केस क्यों आ गया, मूछें क्यों आई, मैं रह रह कर उत्तेजित क्यों हो जाता हूँ। लड़कियों के लिए तो बहुत अच्छा है कि वो माँ से, भाभी से, बड़ी बहन से या किसी विवाहिता से पूछ सकती हैं, लेकिन लड़के इस मामले में बड़े शर्मीले हो जाते हैं। न दोस्त से कुछ पूछ पाते हैं, न बाप से, न माँ से, न भाई से। तो जैसा बदलाव उनमें होता है उसे वे स्वीकार करते जाते हैं और उसका उपयोग, दुरुपयोग या जिस तरह से इस्तेमाल वो करना चाहते हैं या उनको करने की इच्छा होती है, वे करते रहते हैं।
एक सवाल और सर, चूँकि आप देश में, आपने देश में प्रशासनिक सेवाओं का योगदान भी दिया है, तो मैं इसलिए भी एक सवाल आपसे और करूंगा कि आजकल जिस तरह से ऑनलाइन का जो, जो प्रचलन बढ़ा है, क्या युवाओं को, युवा पीढ़ी को या अन्य लोगों को भी, अन्य वर्ग के लोगों को भी किताबों से जो रिश्ता है वो लगातार बना के रखना चाहिए?
यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगा कि आजकल पाठकों का समूह नहीं है, पाठक कम हो गए हैं।
अच्छा,
युवा पीढ़ी जो है वह तो बिल्कुल ही पाठक नहीं है। प्रिंट मीडिया का, प्रिंट मटेरियल का वो बिल्कुल ही पाठक नहीं है, क्योंकि उसका लाइफ इतना फास्ट है कि उस फास्ट लाइफ में वो अपने मोबाइल और कंप्यूटर पर ही सब कुछ देख, सुन, पढ़ लेता है।
मतलब नई तकनीकों की ओर जो है उनका आकर्षण ज़्यादा है।
नई तकनीकों की ओर आकर्षण तो है, लेकिन उनके शुरुआती पाठ्यक्रम में, उनकी शिक्षा के शुरुआत में साहित्य के विषय में कुछ पढ़ाया ही नहीं जाता है, दूर कर दिया गया है।
पढ़ाया ही नहीं गया, उनसे दूर किया गया।
उन्हें नहीं मालूम है कि जयशंकर प्रसाद कौन है, प्रेमचंद कौन है, क्योंकि न तो वे प्रेमचंद का गोदान पढ़े हैं, न जयशंकर प्रसाद को पढ़े हैं, न कामायनी पढ़े हैं, न रामधारी सिंह दिनकर पढ़े हैं। उनका उत्तर सिर्फ यही होता है कि मैं तो साइंस से पढ़ा हूँ, इंजीनियर हूँ।
लेकिन हम लोगों के समय हिंदी में बड़े-बड़े लेखकों की रचनाएं पढ़ाई जाती थी, एक उपन्यास पढ़ाया जाता था। जैसे मेरे ही पाठ्यक्रम में एक उपन्यास भगवती चरण वर्मा का उपन्यास चित्रलेखा पढ़ाया जाता था, पूरा साल भर उसी को पढ़ाया जाता था। बेजोड़ उपन्यास भी है। अभी तक मुझे उस उपन्यास की पहली लाइन याद है। छलकते हुए मदिरा के जाम को होठों से लगाते हुए बीजगुप्त ने पूछा, और सुख क्या है?
क्या तो आप जब ये लिख रहे थे तो क्या ये मान के चले थे कि हमें प्यार मोहब्बत पर ही कुछ लिखना है या फिर अचानक से इधर रुख हो गया?
बिल्कुल नहीं। इस पुस्तक के, के प्रस्तावना में भी यह लिखा हुआ है कि मैंने इस उपन्यास को लिखना यह सोचकर नहीं शुरू किया कि यह उपन्यास मैं लिख रहा हूँ। मैंने एक बड़ी कहानी लिखने की इच्छा रखी थी, लेकिन वही बड़ी कहानी छोटी-छोटी सहायक कहानियों के साथ आगे बढ़ते बढ़ते एक उपन्यास बन गया और इसका उल्लेख मैंने प्राक्कथन में भी कर दिया है। तो इस उपन्यास में हर आयु वर्ग के, चाहे स्त्री हो पुरुष हो, पुरुष के अधिकार, स्त्री के अधिकार, सबके संरक्षण की बात, खेती किसानी की बात, कोरोना के साथ हो रहे पलायन की भी चर्चा है और उस पलायन से प्रभावित हो रहे खेती व्यवस्था, खेत खलिहान में सड़ रहे गेहूं की फसल, मजदूर नहीं मिल रहा है, इसकी भी चर्चा है। तो कुल मिलाकर कोरोना की पृष्ठभूमि में समाज में जो हो रहा था उसे दर्शाते हुए क्या होना चाहिए इसका संदेश दिया गया है।
चलिए, तो मैं भी चाहूँगा कि तमाम लोग इस पुस्तक को एक बार ज़रूर पढ़ें और चूँकि पाठक ही जो है वो असल निर्णायक होते हैं।
बिल्कुल, पाठक ही लेखक के कद को बढ़ाते हैं, लेखक के कद को घटाते हैं। मेरा तो अनुरोध यही होगा कि हर पाठक इसे पढ़े, यह सोचकर नहीं कि उपन्यासकार का कद कितना बड़ा है, बल्कि यह सोचकर कि यह किस नए विषय पर लिखा गया है और कितनी हद तक, कितने हद तक उपन्यासकार सफल हो सका है।
मतलब मनोरंजन के ऊपर उठकर एक शिक्षा भी इससे लोगों को मिलेगी।
संदेश ही संदेश इसमें है, शिक्षा और शिक्षा ही है।
मर्यादा के अंदर रहकर जब आप पढ़ेंगे तो मर्यादा के अंदर रहकर सांकेतिक रूप में किस तरह से प्यार भी पनपता है, किस तरह से जीवन भी चलता है, किस तरह से कोरोना काल में परिवार एकजुट होकर कार्य कर रहा था, सब कुछ होता है।
चलिए बिल्कुल, अब मैं भी व्याकुल हूँ पूरा पढ़ने के लिए और आप भी बहुत जल्द जो है आप मंगवा सकते हैं। मैं फिर से एक बार आपको दोहरा दूं कि आदित्य एंटरप्राइजेज इसके पब्लिशर हैं, आप वहां से इनको मंगवा सकते हैं। नहीं तो हमारे स्क्रीन पर जो नंबर है वो सर का है, श्याम जी सर का है, इनसे संपर्क कर भी ये पुस्तक मंगवा मंगवा सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका इतना वक्त हमें देने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका और पूरे BoloZindagi की टीम का। धन्यवाद।